भारत रंग महोत्सव दिल्ली में चल रहा है और इसमें कई महत्वपूर्ण प्रस्तुतियाँ हम देख पा रहे हैं। आज एलटीजी में एक नाटक होने जा रहा है जिसका नाम है Shabdanchi Rojnishi। ये मराठी नाटक है और इसके निर्देशक मेरे सामने खड़े हैं Atul Pethe। अतुल निर्देशक हैं, वे अपने कार्यों से और थिएटर की सामाजिक जिम्मेदारियों से पूरी तरह अवगत हैं। अपने कार्यों की जो संवेदनशीलता है उससे पूरी तरह वे जागरूक हैं और इतने वर्षों में उन्होंने अपने कार्यों से ये साबित भी किया है। आज जो Shabdanchi Rojnishi हम देखने जा रहे हैं, सर इसको हिंदी में आप क्या कहेंगे? Shabdanchi Rojnishi?
The diary of a word ये नाम है अ, पहले ओरिजिनल अंग्रेजी से हमने अडेप्ट किया है।
हम्म। जी।
तो शब्द ये तो भाषा भाषा के बारे में है।
हम्म।
शब्दांग शब्दांग शब्द के बारे में है भाषा के बारे में है और रोजनीशी यानी कि डायरी मुझे लगता है ये दोनों शब्द हिंदी में है इस्तेमाल करते हैं हम।
जी। जी। जी जी जी।
तो डायरी ऑफ अ वर्ड.
तो आपके इस नाटक का क्या उद्देश्य है या कुछ अपने नाटक के बारे में एक मिनट में अगर आप कुछ कहना चाहें तो?
रामू रामनाथन ये बहुत ही बड़े मशहूर और अच्छे लेखक है कंटेम्परेरी मेरे समकालीन है जिन्होंने आज तक बहुत महत्वपूर्ण विषय के ऊपर नाटक लिखे हैं उनका ये नाटक है। तो ये नाटक बोलता है भाषा के बारे में शब्दों के बारे में। भाषा का हमारा जीवन में क्या उद्देश्य है स्थान है यदि भाषा बिगड़ गई उसको दिमक लग गई तो क्या होता है इसके बारे में नाटक बोलता है। दूसरी चीज़ ये है कि पॉलिटिक्स ऑफ लैंग्वेज भाषा से लेकर राजकारण क्या होता है और राजकारण में भाषा का इस्तेमाल कैसे किया जाता है इसके ऊपर यह नाटक बोलता है। और तीसरी चीज़ यह है कि नाटक में एक लव स्टोरी भी है कि अब क्या होगा इसके बाद जब भाषा खत्म होती जा रही है दिन ब दिन और नए तरीके की भाषा आ रही है और हमारी संवेदनशीलता पे मानसिकता पे उसका क्या असर पड़ रहा है इसके बारे में नाटक बोलता है। हमें लगता है कि आजकल के युग में जिससे हम झगड़ रहे हैं लोगों से संवाद प्रस्थापित करना कितना डिफ़िकल्ट हो गया है बहुत इसमें तकलीफें आ रही है लोगों से एक दूसरे के जो, जो, जुड़ जुड़ जाने में इसके बारे में नाटक बोलता है।
क्या बात है, इतना विषय कठिन है और उसको नाटक में कैसे लाया जाएगा देखने वाली बात होगी। इसके साथ ही सर हम आपको बधाई भी देना चाहेंगे।
आ जाइए आज शाम छः बजे एलटीजी में।
आप जी, और आप आप अपने जीवन में 40 साल नाटक में के क्षेत्र में अपना पूरा कर रहे हैं। सन एक हज़ार आठ सौवां शो।
पूरे पूरे करियर का। यस पहले चालीस नाटकों को लेकर जितने हम गांव-गांव जाते हैं महाराष्ट्र में भी और दिल्ली में भी आठवीं बार मैं आ रहा हूँ इस फेस्टिवल में।
जी,
बहुत खुशी हो रही है और लोगों को मिलना लोगों के सामने ना, नाटक की प्रस्तुति करना हमारे लिए एक बहुत ही समाधान देने वाली चीज़ है। Thank you thank you. आप जैसे लोग हैं इसलिए हम नाटक कर सकते हैं और यहीं से हमें आत्मबल मिलता है।
thank you sir, thank you sir, thank you sir, thank you.